All right and welcome to all. आज है 25 जून, UPSC mains क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं। नोट 2017 ethics क्वेश्चन का ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है UPSC का। नाउ क्वेश्चन बहुत सिंपल है, क्वेश्चन को मैं डायरेक्टली समझा देता हूँ। आप एक स्पेयर पार्ट्स कंपनी ए के मालिक हैं। मैं एज्यूम करता हूँ, आपको नॉर्मल एग्जांपल देता हूँ कि आप सपोज ए जो लोकल कंपनी, जो लोकल नमकीन की कंपनी होती है उसके मालिक हो। सपोज आप पंकज नमकीन के मालिक हो, ठीक है, और आपको क्या करना है, कंपनी बी के मैनेजर से डील करनी है और बी कंपनी जो है वो हल्दीराम है, राइट। अब क्या होता है, जो डील होनी होती है वो जो डिनर है, रात का खाना है, उसके बाद होने वाली होती है। और उसके बाद जो हल्दीराम के मैनेजर हैं वो आपसे कहते हैं आप हैं पंकज नमकीन के मालिक। तो अब होता क्या है, हल्दीराम के जो मैनेजर है वो कहते हैं कि हम आपको गाड़ी में छोड़ देंगे अपनी, और ठीक है, दोनों मान लेते हैं और दोनों चले जाते हैं अपने घर की ओर। अब उस दौरान क्या होता है, जो हल्दीराम का मैनेजर होता है थोड़ा ड्रंक भी होता है। चलो ड्रंक तो यहाँ पर मैं एक्स्ट्रा नहीं जोड़ूंगा क्योंकि यहाँ पर लिखा है, वो थोड़ी सी तेज़ स्पीड में रहते हैं और अपना कंट्रोल खो देते हैं और उससे एक मोटरसाइकिल वाला बंदा जो है इंजर्ड हो जाता है। अब इतनी पूरी स्टोरी है, बट बहुत सारे बच्चे ये होते हैं कि यहाँ पर अपना ये सोचने लग जाते हैं बिना क्वेश्चन पढ़े कि आंसर क्या देना। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि यार मैं कंपनी को बचाऊंगा, दो दो अपने व्यू पॉइंट दे देते हैं, बट क्वेश्चन वाले ने जो पूछा होगा आप उसका आंसर देंगे, ठीक है। देखो क्वेश्चन यहाँ पर बहुत सिंपल है। इतना पूरा स्टोरी जानने के बाद what are the dilemmas you face, सिर्फ ये आंसर करना है आपको। ये देखो व्हाट आर, सिर्फ डायलमा मेंशन करनी है इसमें, आपको ये नहीं बताना है कि मैं इसकी हेल्प करूंगा, मैं आ, इन सबको बताऊंगा, या एक कंडीशन में आप कह रहे हो कि मैं आ, जो सच्चाई नहीं बताऊंगा, गवाह नहीं, गवाही नहीं दूंगा। बट आप ये सोचो कि आप आईएएस ऑफिसर हो एक, ठीक है। तो हमेशा याद रखना, चाहे कुछ भी आप, आप आपका इंस्टांस हो, आपको ethics की केस जो स्टडी है वो बिल्डअप करनी पड़ेगी अपने आप में, ठीक है। तो ऐसी सिचुएशन आपको देने का मौका ही नहीं मिलेगा। वो लास्ट में आप आंसर करोगे, वो मैं कैसे करोगे वो बताऊंगा, ठीक है। यहाँ पर आपको ऑनेस्टी रहना है, यानी कि कहीं पर भी लॉ ब्रेक हो रहा है ना, उसके अपोज में कभी जाओगे ही नहीं केस स्टडी में, चाहे आपका मन कैसा भी करे, क्योंकि आपका जो मन है अभी वही है कि यार आप सेल्फ इंटरेस्ट के लिए भी सोच रहे हो कि मेरी कंपनी को लॉस हो जाएगा, बट आप एज एन आईएएस ऑफिसर ये करोगे ही नहीं, है ना, क्योंकि आपको पैनलिस्ट या एग्जामिनर को ये बताना है कि आप में सच्चाई है, ईमानदारी है, क्योंकि आगे जाके अब जब आईएएस ऑफिसर बनोगे तो ईमानदारी वाली चीज़ें करोगे, राइट। तो what are the dilemma you face, ये आपको लिखना है। कौन कौन से डायलमा हो सकते हैं? लीगल डायलमा हो सकता है, जिसमें हम बोलेंगे कि अगर मैंने पुलिस को गवाही देने से मना कर दिया तो ये लीगली रॉन्ग होगा, पहला ये डायलमा हो गया। मॉरली कौन सा डायलमा है? आप कहोगे मैं गवाही देने से मना कर दूंगा तो इससे क्या होगा, जो उस पर्सन का राइट है, ठीक है, आर्टिकल 21 वाला भी लिख सकते हो, राइट टू लाइफ है, मॉरली वो गलत रहेगा, ठीक है। आप एक्सप्रेस नहीं कर रहे हो, मॉरली भी रॉन्ग रहेगा क्योंकि ये उस पर्सन को जस्टिस नहीं दिलवा रहा, क्योंकि वो तो उसका तो आर्टिकल 21, अ, वो हुआ है ना वायलेट। आपको क्या आर्टिकल 21 कैसे, राइट टू लाइफ, वो मर भी सकता था, इंजर्ड हो चुका है वो, ठीक है, तो उसको जस्टिस नहीं मिलेगा तो मॉरली ये वाला जो है गलत हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप तीन चार डायलेमा लिखेंगे। पर्सनल कॉस्ट वाला, पर्सनल कॉस्ट वाला कि अगर मैं नहीं बताऊंगा तो इससे मेरी कंपनी जो है वो अच्छी ग्रोथ करेगी, राइट। तो ये तीन डायलेमाज आप मेंशन कर दोगे पहले पार्ट में, स्टेक होल्डर या थोड़ी सी स्टोरी बताकर इंट्रोडक्शन में। अब what will be your response to the situation, हमारा रिस्पॉन्स क्या होगा, तो आप क्या कहोगे, एक सच्चाई वाली बात बोलोगे कि मैं मैनेजर के जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर हैं उनके साथ कोऑपरेट करूंगा, कोऑर्डिनेट करूंगा और जो भी एज पर कानून के अंतर्गत इसकी सज़ा है वो उनको मिलनी चाहिए, वो लॉ के अकॉर्डिंग। अब इससे भी आप ऑनेस्ट प्रूव हो गए और आपका आंसर भी हो गया, राइट। नाउ अगर आप सोशल मीडिया से कट भी हैं तो टेलीग्राम में बहुत सारे, अ, जो जेन्युइन चैनल हैं जो आपको UPSC स्टडी मटेरियल देते हैं, आंसर राइटिंग देते हैं, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसमें से है at the rate P R publication, तो आप इसको ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि ऑलरेडी 5000 से ज़्यादा UPSC एस्पिरेंट ने इसको ज्वाइन किया हुआ है। अब डेली के बेसिस पे यहाँ पर एक UPSC का क्वेश्चन दिया जाता है और जो भी क्वेश्चन दिया जाता है, अभी हमारी ethics GS, अ, अ, पेपर 4 ethics की केस स्टडी की प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज चल रही है, यानी कि आपका पूरा ये एक तरह से ये आप कह सकते हो कि पूरे एक जो कोर्स होते हैं उसकी तरह चल रहा है। अब इसके साथ साथ ऐसा ही नहीं कि सिर्फ हम क्वेश्चन देते हैं, जो हमारे मझे हुए आंसर राइटिंग एक्सपर्ट हैं, कहने का मतलब आप, मैं एक्सपर्ट ही कहूँगा, जो हमारे पेड यूज़र हैं जो लगातार कुछ सालों से, अ, आंसर राइटिंग कर रहे हैं, ठीक है, वो भी अपना पेड आंसर उनका मैं शेयर करता हूँ आप लोगों को, ठीक है। अगर आप चाहते हैं आपकी जो कॉपी है एनालिसिस हो, आपको सही डायरेक्शन में फ़ोन गाइडेंस मिले, date wise the Hindu notes, daily answer writing आपको फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ में मिलेंगे। एन सी ई आर टी आप रिवाइज कर रहे हैं तो टेस्ट सीरीज ले सकते हैं six to twelve chapter wise. UPSC CSAT का video course fifteen plus videos plus PDF मिलेंगी। तीनों कोर्स अगर आप एक साथ लेते हैं तो डिस्काउंट रेट है नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ और लाइफ टाइम के लिए होंगे। एक बार एक्सेस कर लिया उसके बाद लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, राइट। चलिए नाउ लेना कैसे है, बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर google pay फ़ोन पे कर सकते हैं। जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप करनी है और हम आपको अपने टेलीग्राम प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे जहां पर सभी मटेरियल आप एक साथ एक्सेस कर पाएंगे। नाउ देखिए यहाँ पर मैं अपना मॉडल आंसर बता चुका हूँ कि आप इंट्रोडक्शन में हल्की सी स्टोरी डालोगे, स्टेक होल्डर डालोगे, फिर नंबर वाइज क्या है एथिकल डायलेमा बताओगे, ना कि आपका सिचुएशन आप क्या एक्शन लोगे वो बताओगे। सॉरी फॉर द पॉज, मुझे अभी तक पता नहीं था कि फ़ैन चल रहा है, तो अभी मैंने अभी तक जो है मैनेज कर लेना यार आगे की, क्योंकि मेन यहाँ से जो है एनालिसिस मैं करने वाला हूँ, राइट। अभी तक जो है अवॉइड करना, फ़ैन की मुझे पता नहीं चला और सडन मुझे पता चला तो मैंने ऑफ कर दिया। नाउ देखिए इंट्रोडक्शन में आपको क्या करना है, एक दो तीन लाइन की स्टोरी लिखना है क्योंकि 150 वर्ड्स का है। फिर उसके बाद डायरेक्ट हल्का सा स्पेस देके स्टेक होल्डर के बारे में मेंशन करोगे कि कौन-कौन स्टेक होल्डर हैं, राइट। और बॉडी पार्ट से ही स्पेस देके आप डायलमा मेंशन करोगे, ethical dilemma, moral dilemma, legal dilemma, और उसके बाद क्या आपका वो होगा कि आप कोऑर्डिनेट करोगे। बस इतने में आंसर आपका ख़त्म हो जाएगा। चलिए यहाँ पर देखते हैं, मैं एक स्पेयर देखिए जहाँ पर आपने बता दिया है, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर नैतिक दुविधा, ठीक है, हित धारक और उपस्थित विकल्प, यहाँ पर आपने स्टेक होल्डर बता दिया है, ओके। उपस्थित विकल्प, देखिए गवाही देने से इनकार कर देना, देखिए उपस्थित विकल्प में आपको विकल्प मेंशन ही नहीं करने थे, ठीक है। हालांकि आपका एट द एंड आपने ये पूरा बताया होगा कि मैं मॉरली यहाँ पर गलत हो जाऊंगी या मॉरली गलत हो जाऊंगा। उपस्थित यहाँ पर हमारे पास विकल्प पूछे ही नहीं गए हैं। अगर आप ज्योति अगर इसको ध्यान से देखेंगे तो क्वेश्चन देखो बहुत सिंपल, अगर मैंने हिंदी माध्यम में अगर वो देखिए हिंदी माध्यम में भी ये है, ओके। <clears throat> आप किन, देखिए आप किन दुविधाओं के सामना कर रहे हैं, स्थिति पर आपकी क्या प्रतिक्रिया होगी, कौन सी डायलमास का सामना कर रहे हैं, तो आपको डायलमा का मेंशन करना था। मॉडल आंसर में भी मैंने ये दिया है, ये देखो डायरेक्टली एक तो आप मतलब डायलमा के बेसिस पर आंसर लिखोगे, आपको उपस्थित विकल्प ऑप्शन के बेसिस पर आंसर नहीं लिखना है। देखिए moral dilemma, legal dilemma, right, फिर उसके बाद रिस्पॉन्स तो मैंने बता ही दिया है आपको। तो ऐसे आपका आंसर शुरू नहीं होगा, सिर्फ आपने देखिए नैतिक दुविधा ही आपको बताई और इसी के बेसिस पर इसके बाद आपको क्या करना था मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूँ। इंट्रोडक्शन लिखने के बाद स्टेक होल्डर मेंशन करने थे और इस क्वेश्चन में डायरेक्टली नैतिक, मॉरली, लीगली ये आपको डायलेमास के बेसिस पर अपना आंसर लिखना था, ना कि उपस्थित विकल्प क्या थे, आपसे ये पूछा ही नहीं गया है, ठीक है। बट यहाँ पर ये याद रखना कि इसमें ज्योति मेहता की बिल्कुल भी गलती नहीं है, क्योंकि ये ethics का फर्स्ट टाइम जो है आंसर राइटिंग कर रही हैं, और क्योंकि अभी तक का तो यही होता है एक्चुअल में कि हम सोचते हैं कि 2016, 2017 या कोई भी ethics का केस स्टडी हम करते हैं तो इनिशियल में तो सभी लोगों को पता रहता है कि जिनने आंसर राइटिंग नहीं किया। अब ज्योति मेहता ने ये फेस कर लिया ये वाला क्वेश्चन, अब ज्योति मेहता को पता है कि हाँ अब मुझे क्या करना है, अब इनकी एक और साइट खुल जाएगी आंसर राइटिंग के लिए। और अगर मैं ज्योति मेहता के बारे में बोल रहा हूँ तो ये मैं सभी में अप्लाई करना चाहता हूँ, और मोस्ट प्रॉबेबल बहुत सारे लोगों ने ऐसा ही आंसर लिखा हुआ है, मैंने चेक भी किया, ठीक है। तो उन लोगों ने भी अब ये फेस क्वेश्चन कर लिया, तो अब आपको पता है कि स्टोरी के बाद हमें ये ध्यान रखना है कि हमसे पूछा क्या गया है, क्योंकि अभी तक हम केस स्टडी कैसे करते आ रहे थे कि नॉर्मली सभी में विकल्प ऑप्शन क्या क्या है आपसे, क्योंकि अभी आप आंसर लिखने से पहले ही तो क्वेश्चन वाला एग्जामिनर क्वेश्चन देने वाले खाली नहीं बैठे रहते। देखो उनको भी पता है कि यार आपके मन में दो क्वेश्चन आ सकते हैं जो कि क्वेश्चन का नेगेटिव वाइब क्रिएट कर देंगे। यहाँ पर ज्योति मेहता का बहुत ही नेगेटिव चीज़ मिल रही है। हालांकि उन्होंने लास्ट में तर्क भी दिया होगा कि ये मॉरली गलत है, एथिकली गलत है, उससे मतलब नहीं है। क्वेश्चन लिखने का तरीका पता होना चाहिए, डायलेमास के बेसिस पे लिखोगे। आई थिंक ज्योति मेहता समझ रही हैं, कमेंट बॉक्स में बता दें अगर समझ गई हैं तो, ठीक है। उपस्थित विकल्प के बेसिस पर आंसर नहीं लिखना था। बाकी आपका आंसर, हालांकि जो पॉइंट होंगे ना एट द एंड वही इनडायरेक्टली कर रहे होंगे अधिकारी को। ये देखिए लास्ट में ये वाला पॉइंट आपका बॉडी पार्ट होता ना कि विकल्प के बेसिस पर आंसर नहीं लिखना था, तो हम कहेंगे ये आंसर का फॉर्मेट गलत हो गया, ठीक है। चलिए इनका देखते हैं, रेनू नौटियाल का इंट्रोडक्शन दिया, स्टेक होल्डर दिया। ये देखिए डायलमाज इन्होंने मेंशन किया, personal cost, ethical, moral dilemma, <clears throat> legal dilemma, ठीक है। To save a criminal is also a crime, <clears throat> many response to the situation. अब मैं यहाँ पर ये बात करूँगा कि आपको यहाँ पर, अ, रेनू नौटियाल से भी कि आपने ठीक है लीगल डायलमा बताई कि क्रिमिनल को सेव करना भी एक क्राइम है, right. Okay, sorry for the pause. यहाँ पर देखिए डायलमा को और ज़्यादा एक्सटेंड करके बताना था, personal cost, moral dilemma and legal dilemma को, राइट। पर्टिकुलर जितने भी स्टोरी हैं उस बेसिस पे डायलमा को अपनी रॉन्ग प्रूफ करना था। Response to the situation, I will try to convince the culprit to surrender to the police. देखिए ये बहुत सही कहा कि आपके पास अब जो सेकंड बॉडी पार्ट है वो यहाँ से शुरू करेंगे कि आप कन्विंस करवाओगे कल्प्रिट को कि आप सरेंडर करें। In case if he refuse to surrender then I would cooperate with the investigating agency to giving the correct details of the accident. देखिए आपको तो ये बतानी ही है, कोऑपरेट नहीं, देखिए सरेंडर करेंगे तो कोऑपरेट करेंगे, राइट, पर फिर भी आपने अच्छे ऑप्शन लिखे हैं। Reason just to make little profit I can't let, बहुत बढ़िया आंसर, ठीक है। बट आपकी कमी थोड़ी सी यहाँ पर ये रही कि और ज़्यादा personal cost, moral dilemma, legal dilemma के बेसिस पे इनको थोड़ा सा और बढ़ा के अपने आंसर को लिखना था, ठीक है, जो मैंने आपको बताया। ओके नाउ देखिए तो बहुत सारे लोगों ने आंसर लिखा है। ओके, जैसा मैंने बोला यार 16 जुलाई तक थोड़ा सा ऑल्टरनेट एडजस्ट कर लेना आप लोग आंसर राइटिंग के मामले में, है ना। मंडे को करेंगे तो फिर ट्यूसडे को, फिर वेडनेसडे को करेंगे, फिर फ्राइडे को कर लेंगे, राइट। क्योंकि 16 जुलाई तक एक उत्तराखंड का फॉरेस्ट एग्ज़ाम आ रहा है, राइट, और उसके चलते हुए बहुत सारे जो एस्पिरेंट हैं उनके लिए वीडियो केटर करनी है, क्योंकि उत्तराखंड में एक तो बहुत मुश्किल से एग्ज़ाम आता है, राइट, तो उनके लिए वीडियोज़ और थोड़ी सी पीडीएफ हम क्रिएट कर रहे हैं। थोड़ा सा आप एस्पिरेंट है तो समझ सकते हैं कि देखिए ये 16 जुलाई को एग्ज़ाम है, 16 से लेके 26 जुलाई तक ऑनलाइन एग्ज़ाम है, तो इसके बीच कभी भी हो सकता है वो एग्ज़ाम, ठीक है। तो जैसे ही वो एग्ज़ाम होगा उसके बाद में हम लोग, मैंने कहा कि कैटर करने के लिए दो दिन, एक दिन में दो आंसर राइटिंग करेंगे, ठीक है। अभी थोड़ा सा अगर जो, बहुत सारे लोगों ने लिखा है, जो मैं इसलिए मैंने मॉडल आंसर पहले बताया और दो कॉपी चेक कर ली आपकी, ठीक है। बाकी सभी लोग जो मैंने बताया है उसी के बेसिस पर अपनी आंसर चेक कर लें, राइट। 16 जुलाई से दो आंसर राइटिंग की जाएंगी और जो फ्रेशर्स हैं उनकी और ज़्यादा आंसर राइटिंग चेक की जाएगी, ठीक है।